हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं History का चैप्टर नंबर फाइव, औद्योगिकीकरण का युग। ठीक है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो देख लेते हैं क्योंकि ये एग्जाम में पूछी जा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो वर्ड दिया गया है वो बताया गया है प्राच्य क्या होता है। देखिए, प्राच्य शब्द जो है ये उन देशों के लिए प्रयोग किया जाता है जो यूरोप के पूर्व में स्थित है। तो जो यूरोप के पूर्व में स्थित हैं उन देशों के लिए किस वर्ड का यूज करते हैं? प्राच्य वर्ड का। ठीक है, उसके बाद है पूंजी। पूंजी क्या होती है? पूंजी जो है मुद्रा की बड़ी मात्रा है जिसका निवेश किया जाता है या व्यापार या उद्योग में इस्तेमाल किया जाता है। तो पूंजी क्या होती है? मुद्रा की एक बहुत बड़ी मात्रा जिसको निवेश किया जाता है। ठीक है, समाजवादी। समाजवादी का मतलब क्या है? जिसमें देश के प्रत्येक व्यक्ति का समान हिस्सा होता है तथा मुख्य उद्योगों पर स्वामित्व और नियंत्रण वो किसका होता है? सरकार का होता है, वो होती है समाजवादी। ठीक है, नेक्स्ट है स्पिनिंग जेनी। स्पिनिंग जेनी जो है ये एक सूत काटने की मशीन है जो जेम्स हरग्रीव्स द्वारा सत्रह सौ चौंसठ में बनाई गई थी। तो सूत काटने की मशीन पूछी जा सकती है जिसे सत्रह सौ चौंसठ में बनाया गया था, उसका नाम क्या था? स्पिनिंग जेनी। और बनाया किसने था? जेम्स हरग्रीव्स ने इसे बनाया था। ठीक है, नेक्स्ट जो टर्म है वो है स्टेपल। स्टेपल क्या होता है? एक व्यक्ति जो रेशों के हिसाब से ऊन को स्टेपल करता है या उसे छांटता है। नेक्स्ट पॉइंट है फुलर्स। चुन्नटों के सहारे कपड़े को समेटता है कौन? फुलर्स। ओके, नेक्स्ट है कार्डिंग। कार्डिंग क्या होती है? वह प्रक्रिया जिससे कपास या ऊन आदि के रेशों को कताई के लिए तैयार किया जाता है। तो क्वेश्चन आपसे कैसे पूछेंगे? वह प्रक्रिया जिससे कपास या ऊन के रेशों को कताई के लिए तैयार किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? उस प्रक्रिया का नाम क्या है? तो उसे कहते हैं कार्डिंग। ठीक है, ओके, रस्सियों और पुलियों के जरिए चलने वाला एक यांत्रिक औजार जिसका बुनाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे कहते हैं fly shuttle. Okay, next important है भारत में सबसे पहली जूट मिल। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, तो ये लगी थी सबसे पहली जूट मिल कलकत्ता में। भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया था? जेम्स वॉट ने किया था। पहली कपड़ा मिल पूछा जाता है तो ये अठारह सौ चौवन में लगी थी। और भारत में सबसे पहले आने वाले कौन थे? यूरोपीय पुर्तगाली थे जो सबसे पहले भारत में आए थे। ठीक है, ओके, उसके अलावा कुछ आविष्कार दे रखे हैं और आविष्कारक, जैसे फ्लाई शटल का आविष्कारक कौन है? जॉन के। भाप इंजन का न्यूकोमेन और जेम्स वॉट ने आविष्कार किया था, और स्पिनिंग जेनी का जेम्स हारग्रीव ने। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं, इसमें भी कुछ और इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। 19वीं सदी में किस देश में उद्योगपतियों द्वारा मशीनों का प्रयोग किया जाता था? तो ये किया जाता था अमेरिका में, अमेरिका। नेक्स्ट देखिए, कौन से दशक में इंग्लैंड में कारखाने खुले? तो 1730 के दशक में। गुमशाता, गुमाश्ता कौन थे जिनको भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने तैनात किया था? तो देखिए गुमाश्ता कहा जाता था जो बुनकर होते थे उनके ऊपर जो सुपरवाइजर काम करता था उसे गुमाश्ता कहा जाता था। ठीक है, नेक्स्ट है, नए उपभोक्ता तैयार करने के लिए कौन सा तरीका है? तो विज्ञापनों द्वारा। ठीक है, औद्योगिकीकरण के सबसे पहले चरण में इंग्लैंड के प्रमुख उद्योग कौन से थे? मुख्य उद्योग तो वो थे कपास और धातु उद्योग। ठीक है, स्पिनिंग जेनी ने किस प्रक्रिया में वृद्धि की? तो स्पिनिंग जेनी का यूज किया गया कताई के लिए, तो कताई में। यूरोपीय प्रबंधन एजेंसियों की भारत में किस प्रकार के उद्योगों में रुचि थी? तो किस प्रकार के उद्योग में रुचि थी? चाय और कॉफी के रोपण में। संसार में वस्तुओं की मांग में वृद्धि के दो कारण क्या थे? विश्व व्यापार का विस्तार और विश्व में उपनिवेशवाद की स्थापना। शहरी उत्पादक उत्पादन को कैसे नियंत्रित करते थे? सौदागर जो किसान होते थे उनको ऋण देते थे। उद्योगपति मशीन का प्रयोग क्यों नहीं करना चाहते थे? देखिए मशीन महंगी थी तो इसलिए वो क्या करते, सस्ते मानव श्रम क्योंकि उपलब्ध थे तो ये कारण था कि वो मशीन का प्रयोग नहीं करना चाहते थे। ब्रिटेन के दो सबसे अधिक महत्वपूर्ण उद्योग कौन कौन से थे? एक तो सूती उद्योग था और दूसरा स्टील उद्योग था। ये दो थे ब्रिटेन के महत्वपूर्ण उद्योग। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है, मैनचेस्टर के आगमन से भारतीय बुनकरों के सामने क्या समस्या थी? देखिए मैनचेस्टर के आगमन से क्या समस्या आई? भारत की कपड़ा निर्यात में कमी आई, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी पर कपड़ा बेचने का दबाव बढ़ा, अच्छी कपास ना मिलना भी एक कारण था और स्थानीय बाजार जो था वो सिकुड़ने लगा था। ठीक है, आगे क्वेश्चन दिया है, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत के औद्योगिक उत्पादन बढ़ने के क्या कारण थे? ओके, औद्योगिक उत्पादन बढ़ने के कारण क्या थे?
ठीक है, देखिए युद्ध के समय जो है अंग्रेजों की जो युद्ध संबंधी आवश्यकताएं थी उन्हें पूरा करने के लिए क्या किया गया, नई फैक्ट्रियां जो थी वो स्थापित किए गई और वर्दी के जो कपड़े होते थे, टेंट और चमड़े के जूते जो था वो सामान बनाया जाने लगा। नए मजदूरों को काम पर लगाया गया और काम करने का जो था वो समय बढ़ा दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट है 1930 की महामंदी के कारण। महामंदी के कारण क्यों थे? क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो निर्यात था वो घटा। ठीक है, उद्योगों में मशीनीकरण का यूज़ होने लगा, मतलब मशीनों का ज़्यादा यूज़ होने लगा और अमेरिकी पूंजीपति जो थे उन्होंने यूरोपीय देशों को कर्जा देना बंद कर दिया था। ठीक है, क्योंकि वे प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो है अमेरिका की अर्थव्यवस्था पर भी असर पड़ा था। पहले जो अमेरिका था यूरोप के सभी देशों को कर्ज देने वाला था, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध का उस पर असर पड़ा और उसकी अर्थव्यवस्था को बहुत नुकसान पहुंचा था। ठीक है, ये हम पहले पढ़ चुके हैं नाइन्थ क्लास में पहले ही। ओके, आगे देखिए क्वेश्चन है, आगे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में बुनकरों पर निगरानी रखने के लिए गुमाश्तों को नियुक्त क्यों किया था? देखिए गुमाश्त क्या करते थे, उन पर निगरानी रखते थे क्योंकि कर्ज उन्हें वहाँ से मिलता था और वे जो हैं तैयार सामान को किसी और को ना बेच पाए, तो इसीलिए जो है गुमाश्तों को नियुक्त किया गया था कि वो उन पर ध्यान रखे। ठीक है, कपड़े वगैरह की गुणवत्ता को जांचे, तो इसीलिए जो है गुमाश्तों को नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट है जोबर कौन थे? ठीक है, तो उद्योगपति जो होते थे वो मजदूरों की भर्ती के लिए किसे रखते थे? जोबर को, तो वही होता था जोबर। और जोबर कौन होता? कोई भी पुराना कर्मचारी होता था, मतलब नए लोगों को छांटने के लिए, नए लोगों को जॉब देने के लिए किसे रखा जाता था? जोबर को। और जोबर कौन होता? कोई भी पुराना विश्वस्त, मतलब जिस पर उसे विश्वास होता वो कोई कर्मचारी होता था। ठीक है, वो क्या करता, गांव से लोगों को लेके आता, काम का भरोसा दिलाता और शहर में बसने की उसकी मदद देता। ठीक है, आगे देखिए, बाजार से श्रम की बहुतायत से श्रमिकों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ? ओके, जीवन कैसे प्रभावित हुआ? देखिए शहर में नौकरी की संभावना जैसे ही लगती, गांव मतलब जो गांव में रहते उन्हें पता लगता कि हाँ शहर में नौकरी मिल रही है, तो वो क्या करते, उस खबर सुनते ही बस शहरों की तरफ दौड़ पड़ते थे। ओके, जिनके सगे संबंधी पहले ही होते थे वो उनके जरिए उन्हें नौकरी मिल जाती थी, और जिनका शहर में कोई नहीं होता था वे हफ्तों भर प्रतीक्षा करते थे या फिर ऑब्वियस है शहर थी तो रहने की जगह तो मुश्किल थी, तो अपनी जो रातें होती वो कहाँ पे गुजारते थे, पुलों के नीचे या रैन बसेरों में अपनी रातें गुजारा करते थे। तो यही असर पड़ा कि जैसे ही उन्हें नौकरी की खबर मिलती कि हाँ यहाँ पे नौकरी मिल रही है, वो भाग पड़ते थे, दौड़ पड़ते थे, क्योंकि ऑब्वियस उन्हें काम चाहिए था। ठीक है, 19वीं शताब्दी में यूरोप के उद्योगपति मशीनों की अपेक्षा हाथ के श्रम को अधिक पसंद क्यों करते थे? क्योंकि बाजार में जो है बारीक डिज़ाइन और मतलब जो हाथ की बनी चीज़ें होती हैं उनकी अलग ही वो होती है, तो बारीक डिज़ाइन होता है, तो उस पर उसी कारण जो था यूरोप के उद्योगपति हाथ के श्रम को ज़्यादा पसंद करते थे। ठीक है, तो बस यही था चैप्टर नंबर फाइव। कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट थी इसमें, आविष्कार वगैरह। यहाँ से कोई पूछा जाएगा तो ऊपर जो हमने चीज़ें पढ़ी हैं ये सिर्फ समझाने के लिए था कि क्या क्या था, बाकी इंपॉर्टेंट इन्हीं में से जो है आपको मिल जाएगा। ओके, तो ये चैप्टर नंबर फाइव था। Thank you so much.